आज हम बनाएंगे moong dal ki mangochiyan और ये mangochiyan खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं और ये झटपट से बन भी जाती हैं। इसे हम चावल, रोटी या पूरियों के साथ भी खाते हैं और यह काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है और यह हेल्दी भी बहुत है। तो आइए इसे बनाते हैं। तो इसके लिए आधा कटोरी मूंग दाल को हमने भिगा दिया था चार घंटे के लिए और दाल को अच्छे से पीस लेंगे। अब इसमें हींग, जीरा, लाल मिर्ची का पाउडर, नमक और थोड़ा सा बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर डाल के मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें दो छोटे कटे हुए प्याज डाल देंगे। इसके बाद कुछ धनिया के पत्ते भी डाल देंगे और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमारी सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। तो अब हम चलते हैं कढ़ाई की तरफ। तो कढ़ाई में ऑयल डालकर हमने कढ़ाई को गरम कर लिया है। अब हम इसमें मूंग दाल के पकौड़े जो हैं वो फ्राई करेंगे। जब पकौड़े एक साइड से सिक जाएं तो हम इन्हें दूसरी साइड उलट लेंगे और जब यह गोल्डन फ्राई हो जाए तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे। तो पकौड़े फ्राई हो गए हैं। तो अब हम चलते हैं कढ़ाई की तरफ। तो कढ़ाई में हमने सरसों का तेल डाल दिया है। अब हम इसमें थोड़ा जीरा डाल देंगे। जीरा डालने के बाद हम इसमें लहसुन, मिर्ची, अदरक और टमाटर का पेस्ट डालकर अच्छे से भुनेंगे। इसके बाद हम इसमें आधा चम्मच गरम मसाला और थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर डालकर फिर से भुनेंगे। अब यहीं पर हम टेस्ट के हिसाब से नमक और पानी भी डाल देंगे। अब पानी में हम अच्छे से उबाल आने देंगे और जब हमारे पानी में उबाल आ जाए तो हम इसमें अपने पकौड़ों को डाल देंगे। तो ये लीजिए, पकौड़ों को भी हमने इसमें डाल दिया। अब हम इसे पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर ढक देते हैं। पाँच मिनट के बाद ये देखिए, हमारे मूंग दाल के मंगोलचे बनकर तैयार हो गए हैं। तो अब मैं इन्हें आपको निकाल कर दिखाती हूँ और ये देखिए, हमारे मूंग दाल के मंगोलचे बनकर तैयार हो गए हैं और यह झटपट से बन जाते हैं और यह काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो आपको यह रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और मूंग दाल से बनी यह रेसिपी आप अपने परिवार में सबको बनाकर ज़रूर खिलाइएगा। तो फ्रेंड्स, अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।